हेलो नमस्कार। यदि आप लोग ग्रेजुएशन पास स्टूडेंट हैं, यदि आपने भी अपना स्नातक की डिग्री 2022 से लेकर के 2023 में कंप्लीट किए हैं और लंबे समय से इंतजार कर रहे थे कि ग्रेजुएशन पास पचास हज़ार स्कॉलरशिप राशि के लिए ऑनलाइन आवेदन कब से शुरू होगा, तो आप सभी को पता था कि आप सभी का इंतजार की घड़ी अब समाप्त हो चुकी है। अब आप सभी लोग मुख्यमंत्री कन्या उत्थान स्नातक पास पचास हज़ार स्कॉलरशिप के लिए ऑनलाइन आवेदन दे सकते हैं, जिसकी आवेदन की तिथि को लेकर के एक नया अपडेट आ चुका है। तो आइए जानते हैं कि आज के इस वीडियो में कि आप सभी लोग जो भी ऑनलाइन आवेदन है वो कब से दे पाएंगे और कौन-कौन से स्टूडेंट इनमें ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे जिसका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है, और जानें कि ऑनलाइन आवेदन करने के लिए Eligibility Criteria क्या है और साथ साथ ऑनलाइन आवेदन करने में क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा। तो पूरी जानकारी आज की इस वीडियो में हम आप सबको देंगे, इसलिए सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। पूरी जानकारी आज की इस वीडियो में हम आप सबको देंगे किस प्रकार से ऑनलाइन आवेदन करेंगे। उससे पहले सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यदि आप लोग ग्रेजुएशन पास स्कॉलरशिप से रिलेटेड हर एक अपडेट सबसे पहले पाना चाहते हैं, आगे किस प्रकार से आप सबका ऑनलाइन आवेदन होगा और किस प्रकार से आप सबका पेमेंट लिस्ट जारी किया जाएगा, किस प्रकार से आप सब लोग चेक, चेक करेंगे, यदि आप लोग ये सभी जानकारी जानना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आप सबको ग्रेजुएशन पास स्कॉलरशिप से रिलेटेड हर एक अपडेट सबसे पहले आप सबको सभी जानकारी प्रोवाइड की जाती है। तो सबसे पहले आप सबको बताना चाहूँगा कि ग्रेजुएशन पास स्कॉलरशिप के लिए सभी जो भी छात्राएँ हैं सभी को पचास हज़ार स्कॉलरशिप की राशि है वो दी जाती है। तो जो भी ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं तो उनको यहाँ पे सरकार द्वारा इनके मुख्यमंत्री स्नातक पास योजना के द्वारा उनको जो भी ग्रेजुएशन की राशि है वो यहाँ पे दी जाती है सीधे उनके बैंक अकाउंट में। तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो सत्र अठारह से इक्कीस और उन्नीस से बाईस और बीस से तेईस वाले स्टूडेंट हैं, जो कि वे लोग अपना जो भी ग्रेजुएशन है वो कंप्लीट कर चुके हैं और इंतजार करें कि कब से होगा। तो हम आप सबको बता दें कि एक अपडेट आ चुका है जिसको कि आप सभी लोग आवेदन कर सकते हैं। तो क्या-क्या Eligibility Criteria है और क्या डॉक्यूमेंट है, सबसे पहले मैं उसके बारे में बता दूं। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इनमें कौन-कौन एलिजिबल होंगे ऑनलाइन आवेदन करने के लिए। तो सबसे पहले बता दूं कि इनमें ऑनलाइन आवेदन करने के लिए कौन-कौन एलिजिबल होंगे। तो आप सभी को बता दें कि यदि आप लोग का रिजल्ट यहाँ पे देख सकते हैं, सबसे पहले तो बता दूँ कौन-कौन एलिजिबल है। सेशन वाले स्टूडेंट जो अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं। तो यदि आप लोग का 2018 से 21 है और 19 से 22 है और 20 से 23 है, यदि आप लोग का ये सेशन है, यदि आप लोगों ने अपना जो भी ग्रेजुएशन, ग्रेजुएशन है किसी भी यूनिवर्सिटी से कंप्लीट कर चुके हैं तो आप सभी लोग इनमें आवेदन दे सकते हैं। वहीं इनका बात करें रिजल्ट कब से कब तक आप सभी का आना चाहिए तभी आप सभी लोग इन्हें आवेदन दे सकते हैं। तो 1 नवंबर 2022 से लेकर के 31 अक्टूबर 2023 के बीच में यदि आप सभी का रिजल्ट को जारी किया गया है, रिजल्ट आया हुआ है, तो आप सभी लोग इनमें आवेदन दे पाएंगे। सिर्फ वही लोग देंगे जिसका जो भी रिजल्ट है 1 नवंबर 2022 से 31 अक्टूबर 2023 के बीच में रिजल्ट पब्लिश किया है। अब किस प्रकार से ऑनलाइन आवेदन देंगे, क्या इसमें आप सभी का डेट है वो मैं उसके बारे में बता दूं। तो सबसे पहले बता दूं कि आप सभी का जो भी इसमें ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा। इसमें आप सबका पेमेंट सॉरी इसमें आप सबको लिस्ट जारी किया जाएगा। जो भी एलिजिबल स्टूडेंट होंगे वो अपना नाम देख करके अपना ऑनलाइन आवेदन दे पाएंगे। तो सबसे पहले आप सबको ऑनलाइन आवेदन करने के लिए और क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगेगा ये सारी जानकारी को चेक करने के लिए सबसे पहले अपने गूगल को ओपन कीजिएगा और गूगल को ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च कीजिएगा Gulshan study dot com. यहाँ पे आप सबको लिंक मिलेगा ऑनलाइन अप्लाई करने का और डॉक्यूमेंट क्या लगेगा और कौन-कौन एलिजिबल स्टूडेंट है वो सभी जानकारी देखने को मिलेगा। तो गूगल को ओपन कीजिएगा और यहाँ पे सर्च कीजिएगा Gulshan study dot com. यहाँ पे जैसे ओपन कीजिएगा पहले ही साइट को ओपन कर लेना जो भी ओपन होगा। उसके बाद आप सबको यदि मोबाइल से करें तो डेस्कटॉप मोड में कर लीजिएगा। जैसे आप सब लोग डेस्कटॉप मोड में कर लेते हैं तो यहाँ पे आप सब लोग एक New Update वाले सेक्शन में आइएगा। यहाँ पे देख सकते हैं Bihar Graduation Pass Scholarship. उसके बाद यदि यहाँ पे नहीं आता है तो यहाँ पे स्कॉलरशिप का एक नीचे सेक्शन बनाया गया है। यहाँ पे देख सकते हैं Bihar graduation pass scholarship online apply बाईस तेईस, इस पर क्लिक कीजिएगा। इस पर जैसे क्लिक कीजिएगा तो आप सभी के सामने पूरी डिटेल खुल करके सामने आ जाएगी। अब यहाँ पे आप सब लोग देख पाएंगे कि आप सभी का ऑनलाइन आवेदन कब से शुरू होने वाला है। तो सबसे पहले बता दें कि आप सबको इनमें क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा। तो डॉक्यूमेंट की बात करें तो सबसे पहले आपसे का जो भी ग्रेजुएशन का मार्कशीट है वो यहाँ पे मार्कशीट होना चाहिए और जो भी आवेदिका है यानी कि ऑनलाइन आवेदन करने वाले स्टूडेंट है उनका आधार कार्ड होना चाहिए। उसके बाद चालू मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और आवेदक का जो भी पासपोर्ट साइज फोटो वो लगेगा, निवास प्रमाण पत्र और आय प्रमाण पत्र, ये सारे जो भी सर्टिफिकेट है वो उनको लगने वाला है ऑनलाइन आवेदन करते समय। अब बात करते हैं कि आपसे का इनमें ऑनलाइन आवेदन करने का जो भी डेट है वो कब से होने वाली है। तो मैं आपसे बता दूँ कि इनका जो भी डेट है वो यहाँ पे कंफर्म नहीं बताया गया, लेकिन अपडेट आया है कि आपसे का जो भी ऑनलाइन आवेदन है वो यहाँ पे जल्द ही शुरू होने वाली है। तो आपसे बताते हैं कि आपसे का ऑनलाइन आवेदन कब से शुरू हो जाएगा। तो आपसे को यहाँ पे अगस्त चल रहा है, अगस्त के बाद आपसे का सितंबर आएगा। तो सितंबर के लास्ट में आपसे का जो भी यहाँ पे ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया है वो यहाँ पे शुरू कर दी जाएगी। इनको लेकर के अपडेट आ जाएगा। यहाँ पे अपडेट आ चुका है, लेकिन आपसे का जैसे ही नोटिस आने की देर है, इनके शिक्षा विभाग के द्वारा जैसे ही नोटिस आ जाएगा तो ऑनलाइन आवेदन करने का जो भी स्टार्ट है प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। तो इनको लेकर के अपडेट आ चुकी है। तो यहाँ से आप सभी लोग यहाँ पे नीचे जैसे आइएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं इंपॉर्टेंट लिंक दिया गया है। यहाँ से आप सभी लोग गाइडलाइंस को पढ़ सकते हैं कि कौन-कौन स्टूडेंट इनमें आवेदन करने के लिए एलिजिबल है और किस प्रकार से यहाँ पे अपना जो भी स्टेटस है वो चेक करेंगे, पूरी यहाँ पे जानकारी दी गई है। तो यहीं से आप सभी लोग आकर के ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेंगे और अपना जो भी एप्लीकेशन Login करके फाइनल सबमिट करेंगे और एप्लीकेशन का स्टेटस चेक करेंगे। तो यहाँ पे सभी लिंक आप सबको प्रोवाइड किया गया है। इसका लिंक आप सबको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देखने को मिल जाएगा, वहाँ से आप यहाँ पे आकर के ऑनलाइन आवेदन दे पाएंगे। तो I hope कि मेरा बताई जानकारी आप सब लोग समझ पाएंगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। यदि आप लोगों का किसी भी प्रकार का कन्फ्यूजन या आप सभी का क्वेरी है तो नीचे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। फिलहाल मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।